हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं wo aaj shaam kis se aur kya baatein kar rahe the aapke bare mein. आज की शाम वो किससे और क्या बातें कर रहे थे वो हम आज के अपनी इस रीडिंग में देखने वाले हैं। सो ध्यान रखिएगा कि ये हमारी रीडिंग जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव होगी, टाइमलेस रीडिंग होगी, ठीक है। इस बात का पूरा ख्याल रखना है। जो मैं रीडिंग करूँगी ये आप लोग फोकस करके देखिएगा, क्योंकि पूरी शाम की एनर्जी को लेकर के हम लोग ये रीडिंग करने वाले हैं। यानी कि पूरी तरीके से हम देखेंगे कि आज की शाम आपके जो पार्टनर हैं वो आज आ, किससे और क्या बातें कर रहे थे आपके बारे में, ठीक है। क्योंकि शाम के समय हर कोई अपने अपने ऑफिस से निकलता है और आ, किसी ना किसी से मिलता है, दोस्तों से, यारों से, सब सब मिलते हैं। तो आ, आप लोगों के लिए मैं ये रीडिंग कर रही हूँ, तो वैसे ही लीजिएगा, ठीक है। और रीडिंग पसंद आती है तो यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड देने के लिए कम से कम चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना फटाफट करके, ठीक है। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं क्या कार्ड्स बताते हैं हमें आपके बारे में। डिवाइन हमें गाइड करें। ओके, डिवाइन हमें गाइड करें, मेरे व्यूवर्स के लिए मुझे गाइड करें। ओके, मेरे व्यूवर्स के लिए मुझे गाइड करें। ओके, मेरे व्यूवर्स के लिए मुझे गाइड करें डिवाइन। ओके, डिवाइन हमें गाइड करें। मेरे व्यूवर्स के पार्टनर आज शाम को किससे और क्या बातें कर रहे थे? Queen of swords, king of cups, five of wheel, page of swords, ten of wands, three of wheel, four of wheels, the emperor, ten, eight of wands and the moon. Bottom of the deck. Oh wow, Queen of Wands. काफ़ी बेहतरीन एनर्जी, एनर्जी आई है, काफ़ी अच्छी एनर्जी आई है। सो, चलिए देखते हैं कार्ड्स।
आपके जो पार्टनर हैं ये काफ़ी काफ़ी ज़्यादा ऐसा दिख रहा है जैसे खुल के बातें तो नहीं कर रहे थे पहले शुरू में, अपने आप को काफ़ी जो है रखा हुआ था कि मैं लिमिटेड बातें करूँगा या करूँगी, ठीक है, क्योंकि इनका मानना है कि खुला होकर के बातें नहीं करनी चाहिए पूरी तरीके से, सारी बातें सबको नहीं बतानी चाहिए। वैसे ही ये पर्सन बातें करते हुए दिख रहे हैं। सो क्या बातें कर रहे थे ये आपके पार्टनर? आपके पार्टनर सबसे पहले बातें कर रहे थे कि आजकल मैं उसमें बदलाव देख रहा हूँ, आजकल उसमें बेहद बदलाव देख रहा हूँ। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि पहले से वो बहुत ज़्यादा बदल चुकी है, बहुत ज़्यादा। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि उसकी लाइफ में कोई और आ गया है, उसकी लाइफ में कोई और तीसरा पर्सन आ गया है जिसके ऊपर उसका फोकस है, जिसके ऊपर उसका ध्यान जा रहा है और मेरे से उसका ध्यान हट रहा है। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि वो मुझसे धीरे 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 दूर जा रही है, वो मुझसे दूर हो जा रही है, होती चली जा रही है और मैं उसके करीब होना चाहता हूँ और वो मुझसे दूर भाग रही है। कोई तो है जो कि आ गया है हम दोनों के बीच में। कोई ऐसा पर्सन भी हो सकता है जो कि इस रिश्ते के ख़राब होने का वेट कर रहा हो और अचानक से वो हमारे बीच में आ गया है। मुझे ऐसा लगता है कि वो पहले ऐसी नहीं थी, काफ़ी लॉयल थी, लेकिन जिस तरीके से उसकी लॉयल्टी को मैं अभी देख रहा हूँ ना, मुझे लगता है कि उसके लाइफ में कोई ना कोई ज़रूर आ गया है, भले ही उसका को वर्कर हो, उसके साथ काम करने वाला कोई पर्सन हो, बट मुझे लगता है कि कुछ तो है, कुछ तो गड़बड़ है। पता नहीं क्यों मेरा दिल कहता है कि वो मुझसे अब थोड़ा सा किनारा कर रही है। मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, उसके लिए मेरे दिल में इमोशंस, फीलिंग्स भर भर के हैं, लेकिन उसका एक अपना ही बन चुका है, जैसे कि वो अपनी सेल में घुस गई है, अपने सेल में ही रहना चाहती है। मुझे ऐसा लगता है कि अपने बिजनेस की वजह से परेशान है, अपने करियर की वजह से परेशान है, मुझे ऐसा लगता है, या उसकी लाइफ में कोई और है, मुझे ये फील होता है। क्योंकि मैं जितना उससे प्यार करता हूँ, मैं उसे जितना जानता हूँ, मुझे नहीं लगता कि वो मुझे धोखा देगी, लेकिन पता नहीं क्यों उसका अटेंशन जब मुझे नहीं मिलता है तो मुझे लगता है कि कुछ तो प्रॉब्लम है, कुछ ऐसी प्रॉब्लम है जो वो मुझे खुल के नहीं बता रही है या नहीं बता रहा है।
मुझे ऐसा लगता है कि वो सेल्फिश हो गई है, सिर्फ अपने बारे में सोच रही है। मेरा, मेरी फीलिंग्स, मेरे इमोशन का उसको कुछ भी, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे इमोशंस, मेरी फीलिंग्स, मेरे जो दिल में है उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं अपने आप में परेशान चल रहा हूँ, मैं अपनी फीलिंग्स में, अपने इमोशंस के साथ बहुत परेशान चल रहा हूँ। मैं अपने आप को ऐसी स्थिति में देख रहा हूँ ना जहाँ से मैं निकल नहीं पा रहा हूँ, जैसा मैं ग्रो नहीं कर पा रहा हूँ। ऐसा लगता है जैसे कि इस रिश्ते में कुछ रह सा गया है, कुछ थम सा गया है। ऐसा लगता है जैसे कि बहुत ज़्यादा प्यार है, लेकिन यहाँ पे जिस तरीके से उसका बिहेव चल रहा है ना, मुझे लगता है कि वो मूव ऑन कर रही है अपनी लाइफ में। मुझे कहीं ना कहीं ये फील होने लगा है कि वो अपनी लाइफ में अपने हालातों के सामने, अपनी सिचुएशंस के सामने उसने घुटने टेक दिए हैं और अब जो है वो इस रिलेशनशिप से मूव ऑन करना चाहती है, मूव ऑन करने की एनर्जी में चली गई है, बहुत अच्छी एनर्जी में चली गई है वो, मुझे जहाँ तक लगता है। उसका फाइनेंस, उसका करियर अब उसके लिए इम्पॉर्टेंट हो गया है। मैं उसके लिए इम्पॉर्टेंट अभी नहीं हूँ। जो मुझे पहले प्रायोरिटी मिला करती थी, जो मुझे पहले अटेंशन मिला करती थी, वो मुझे अब नहीं मिल रहा है। जबकि मुझे वही अटेंशन चाहिए, मुझे वही फीलिंग्स चाहिए, वही इमोशंस चाहिए उसके। मुझ-, मुझे उसके नेम फेम से कोई मतलब नहीं है, मुझे उसके पैसे से कोई मतलब नहीं है, मुझे मतलब है उसके प्यार से। मुझे उसका प्यार चाहिए, उसकी डीप अटैचमेंट चाहिए मुझे उससे। मुझे पल दो पल का प्यार नहीं चाहिए, मुझे दो घर दो पल की खुशियाँ नहीं चाहिए, क्योंकि मैं फ्रस्ट्रेट हो गया हूँ। नहीं चाहिए मुझे, मुझे पूरी लाइफ में चाहिए वो। मैं उसके लिए लॉयल्टी निभा रहा हूँ, मैं उसके लिए लॉयल हूँ, तो मैं उसकी तरफ से भी एक्सपेक्ट करता हूँ कि वो भी मेरे तरफ लॉयल ही रहे। मैं चुपके चुपके उसके ऊपर नज़र रख रहा हूँ, मेरा दिल तो नहीं कर रहा है, लेकिन फिर भी मैं चुपके चुपके उसके ऊपर नज़र रख रहा हूँ, देख रहा हूँ कि क्या कर रही है वो, किससे बात कर रही है वो, क्या बातें कर रही है वो, किससे बातें हो रही हैं, क्या उसकी लाइफ में सच में कोई आ गया है या क्या है। मुझे पता करना है, मुझे पता चलेगा तब तो मैं कुछ कर पाऊँगा। अगर कुछ नहीं कर पाया तो फिर बहुत देर हो जाएगी। तो मुझे बातें करनी है उससे कि क्या प्रॉब्लम है आखिर, लेकिन मौका नहीं मिल रहा है, मौका बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है। ऐसा लगता है जैसे कि, अ, जैसे कि ऐसा लग रहा है ना जैसे कि वो मुझसे पी-, पीछा छुड़ाना चाहती है। उसका बर्डन, उसकी परेशानी, उसके ऑफिस की टेंशन, फैमिली प्रॉब्लम, ये वो फलाना ढिमका, ये सारे एक्सक्यूज़ेस मैं सुन सुन के परेशान हो गया हूँ। नहीं चाहिए मुझे।
अगर उसे पीछा छुड़ाना है तो सीधे बोल दे कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती, या जो प्रॉब्लम है वो मुझे बता दे, क्योंकि मैं उसे कॉल भी कर रहा हूँ, मैसेज भी कर रहा हूँ, तो भी कोई रिप्लाई नहीं आ रहा है। इसका मतलब क्या है? उसके मन में कुछ ऐसी बातें हैं, या तो उसे लगता है कि मेरी लाइफ में कोई और है, इसकी वजह से उसने मुझसे बातें करना बंद कर दिया है, या उसने मुझे ब्लॉक कर दिया है, जिसकी वजह से मैं उसको नहीं देख पा रहा हूँ, मैं उसके बारे में नहीं पता कर रहा हूँ। लेकिन मुझे चाहिए, मुझे पता करना है कि वो आखिर अपनी लाइफ में कर क्या रही है या कर क्या रहा है, क्योंकि मैं उसके लिए बहुत सीरियस हूँ, बहुत सीरियस हूँ मैं उसके लिए। और मेरी सीरियसनेस दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जा रही है। मेरी सीरियसनेस एकदम दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जा रही है और मैं जितना सीरियस हूँ ना उसके लिए, सच में उतना सीरियस मैं किसी और के लिए नहीं होता। हर किसी के लिए तो मैं सीरियस होता ही नहीं हूँ। मैं उससे अपनी लाइफ में लाना चाहता हूँ, चाहे जो हो जाए, वो मेरी ज़िंदगी में आ जाए, बस इतना काफ़ी है। मेरी ज़िंदगी में उसकी, उसका आना मतलब फ़र्स्ट प्रायोरिटी है। वो मेरी ज़िंदगी में आ जाए ना, बस मुझे वही चाहिए, बस मुझे वही चाहिए कि वो मेरी ज़िंदगी में आ जाए और वो मेरी ज़िंदगी में आकर एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा, एक बहुत ही खूबसूरत सा पल क्रिएट करे। मैं बस यही चाहता हूँ। उसके मन में जो भी चीज़ें हैं, जो भी कन्फ्यूज़न है, वो मुझसे क्लियर करे। मैं तो बस उससे इतना ही चाहता हूँ कि हम दोनों का प्यार बना रहे, हम दोनों के बीच में प्यार की कोई कमी ही ना हो, कोई भी कमी ना हो हम दोनों के प्यार में। हम दोनों का प्यार अटूट है। ये ये अटूट सा रिश्ता मैं उसके साथ बना के रखना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कि ये रिश्ता मैं तोड़ूँ, मैं नहीं चाहता कि इस रिश्ते में कोई प्रॉब्लम आए, कोई इश्यूज़ आए, कुछ भी नहीं। मैं चाहता हूँ कि उसके साथ मेरा जो रिश्ता है ना, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मैं उस रिश्ते को उस रिश्ते को प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ, बहुत ज़्यादा, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि आ, मैं जो है ना, मैं बहुत परेशान हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ उसके इस बिहेवियर से, मैं बहुत बर्डन में हूँ, ठीक है, मैं बहुत बर्डन में हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ सच में। थोड़ा सा मुझे पेशेंस जो है ना रखना होगा। मुझे पता है, आ, मुझे पता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में ये सारी चीज़ें चल रही हैं और आपके पार्टनर बहुत परेशान हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि उन लोगों ने क्या कहा आपके रिश्ते के बारे में, ठीक है। ओके, सो चलिए देखते हैं कि उन लोगों ने क्या कहा आपके पार्टनर से। डिवाइन हमें इनके लिए गाइड करेंगे। फोकस कीजिएगा आप अपने आप के ऊपर। क्या कहा मेरे व्यूअर्स के पार्टनर ने अपने दोस्तों से जो कहा, उनके दोस्तों ने क्या कहा इनसे, फोकस कीजिए।
ओके, क्या कहा उन लोगों ने इनसे? The hangman. आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मेरा Facebook पेज भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी रीडिंग आपको मिलती है। Okay, nine of cups, strength, okay, knight of wands, the lovers, nine of pentacles. आप फटाफट करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। फटाफट करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आप लोगों के लिए इतना एफर्ट डाल रही हूँ तो प्लीज़। <laughs> ओके ओके, स्टार की एनर्जी है। Okay, bottom of the deck, oh my god, queen of wands. And आपके पार्टनर भी बातें कर रहे थे, उसमें भी यही कार्ड था, बॉटम ऑफ द डेक। भाई साहब, आप काफ़ी स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी हो, काफ़ी स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी हो आप, आपके अंदर काफ़ी पेशेंस है। आप तो लोगों को अपनी बातों से मतलब अपने वश में कर लेते हो, ऐसा लगता है जैसे कि आपके अंदर वो कहते हैं ना मोहिनी है, मोहिनी जिसको मोह लेते हो आप। <laughs> सो, चलिए रीडिंग के ऊपर कंसंट्रेट करते हैं। हम्म, ये लोग बातें कर रहे थे कि यार तू स्टक क्यों है, तुझे जब तेरा पार्टनर चाहिए, अगर तू उससे प्यार करता है तो तेरा पार्टनर तुझे चाहिए और तू उसे चाहिए, है ना। बात यही है ना कि तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो, दोनों एक दूसरे को प्यार करते हो, दोनों एक दूसरे के साथ फ्यूचर बनाना चाहते हो, ये भी राइट है, है ना। दोनों एक दूसरे के साथ फ्यूचर बनाना चाहते हो और दोनों एक दूसरे को लेकर के काफ़ी सीरियस भी हो, ये भी बात सही है, है ना। तुम दोनों एक दूसरे को लेकर के काफ़ी सीरियस हो, एक दूसरे से प्यार करते हो, तो ये स्टक सी एनर्जी क्यों है तुम दोनों में? तुम दोनों अभी तक रुके क्यों हो? तुम दोनों अभी तक एक दूसरे को देख क्यों रहे हो? माना कि तुम्हारी पार्टनर तुम्हारे ऊपर ध्यान नहीं दे रही है या नहीं दे रहा है, तो तुम्हारा फ़र्ज़ क्या है? तुम भी स्टक रहोगे, तुम भी इसी तरीके से रुके रहोगे। तुम दोनों अगर इसी तरीके से रुके रहे तो हो गया, कुछ नहीं हो पाएगा।
तुम्हें मिलना चाहिए, तुम्हें बातें करनी चाहिए, अपनी फैमिली से बातें करो ना इसके बारे में, शादी की बातें करो, अगर उसे कमिटमेंट चाहिए तो शादी की बातें करो, उससे मिलो, उससे बात करो, उससे पूछो। आगे बढ़ना है तो किसी को एक को तो कदम आगे बढ़ाना पड़ेगा। माना हो सकता है कि वो अपने वर्क में, अपने करियर में बिज़ी होगी या बिज़ी होगा, कुछ भी हो सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि तुम छोड़ दोगे, तुम्हें आगे कदम बढ़ाना चाहिए। हो सकता है कि तुम्हारे अगले एक्शन का वेट कर रही हो वो, और तुम हो कि एक्शन ले ही नहीं रहे हो, तुम एक्शन डिसीज़न ले ही नहीं पा रहे हो, तो वो क्या करेगी, वो कैसे करेगी? तुम्हें लगता है कि ये ये सही है? नहीं है ना। तो तुम्हें अपनी लाइफ में काफ़ी कुछ चीज़ें करनी चाहिए, काफ़ी कुछ चीज़ें, काफ़ी कुछ चीज़ें करोगे तब तो कुछ चीज़ें अर्न कर पाओगे ना। रिलेशनशिप है, सही है, लेकिन तुम इन सारी चीज़ों को पहले फुलफ़िल तो करो, रिलेशनशिप को पहले सही तो करो, तुम बातें तो करो। तुम यहाँ पे हाथ पे हाथ धरे बैठे हो, उसका वेट करो, वो तुम्हारा वेट कर रही होगी, है ना। तो तुम यहाँ पे अपने घमंड में बैठे हो और वो वहाँ पे जो कर रही है सो उसका तो अपना एक अलग ही है, उसके बारे में तो मैं नहीं कह सकता। लेकिन तुम्हारा क्या, तुम तो ईगो में बैठे हो ना अभी फ़िलहाल, तुम तो ईगो में, एटीट्यूड में बैठे हो अभी फ़िलहाल, ठीक है। तुम्हें इतना ईगो नहीं दिखाना चाहिए, तुम्हें इतना एटीट्यूड नहीं दिखाना चाहिए। तुम अपने लाइफ को थोड़ा सा सही करो, अपने लाइफ में जो भी है feeling, जो भी इमोशंस है ना, थोड़ा सा सही करो। अपनी लाइफ में जो भी है ना, उनको सही करने में थोड़ा सा वक्त देना चाहिए तुम्हें। अपने आप को वक्त दो, अपने रिलेशनशिप को वक्त दो। अगर वक्त नहीं दे सकते तो फिर रिलेशनशिप को भूल जाओ। अफसोस करने से क्या होता है? अफसोस करने से कुछ नहीं मिलेगा। तुम यहाँ पे रिग्रेट कर रहे हो, अपने आप को अफसोस कर रहे हो कि तुमने उसे ये नहीं दिया, तुमने उसे वो नहीं दिया, तुम ये करते हो, तुम वो करते हो। अरे तुमने दिया, उसे दिखा नहीं। हो सकता है कि उसे दिखा नहीं, या उसने महसूस नहीं किया हो, उसने वो चीज़ें देखी नहीं हो, इग्नोर कर दिया हो, ये बातें भी तो हो सकती हैं। तुम अपने आप को फोकस तो करो, रिलेशनशिप को देखो तो सही, क्या है क्या नहीं है, कैसे है कैसे नहीं है, उन सारी चीज़ों के ऊपर फोकस करो। तुम तो निराश होके बैठ गए हो कि अरे उसका तो किसी और के साथ अफेयर हो सकता है या किसी और के साथ ये वो जो भी है। अभी तुम खुद ही कंफर्म नहीं हो जिस बात को लेकर के, उस बात से दुखी क्यों हो रहे हो, उस बात से दुखी क्यों हो रहे हो, वो बातें क्यों तुम्हें चुभ रही हैं, वो बातें क्यों तुम्हें क्यों परेशान कर रही हैं। वो बातों से तो तुम्हें कोई फ़र्क भी नहीं पड़ना चाहिए, उन बातों से तो तुम्हें कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए जिस तरीके के तुम बातें कर रहे हो। क्यों क्यों वो सारी चीज़ें हो रही हैं तुम्हारे लाइफ में?
तुम्हें लगता है कि तुम आ, जो है खुश रह पाओगे उसके बगैर? तुम्हें लगता है? तुम तो इतने कंट्रोलिंग हो कि तुम चाहते हो कि वो जो भी करे तुम्हारी मर्ज़ी से करे। क्यों ऐसा क्यों? उसकी भी अपनी लाइफ है, अपनी लाइफ में वो बिज़ी है, हो सकता है सच में बिज़ी होगी। एक बार बात करके देखो, उसके ऊपर सच में किसी चीज़ का प्रेशर हो सकता है, बर्डन हो सकता है, फैमिली है, आ, परिवार में है, बहुत सारी कुछ चीज़ें होती हैं, फैमिली प्रॉब्लम्स होती हैं। सो उन सारी प्रॉब्लम्स को छोड़ के वो तुम्हारे पास तो नहीं आ जाएगा या नहीं आ जाएगी ना। थोड़ा बहुत तो मैनेज करना पड़ता है यार, मैनेज करना सीखो। मैनेज करोगे तो काफ़ी कुछ चीज़ें समझ पाओगे, काफ़ी कुछ चीज़ें फील कर पाओगे, रिलेशनशिप को आगे लेके जा पाओगे। अगर मैनेज करने ही नहीं आया तो फिर प्रॉब्लम्स है ना। तो मैनेज करना सीखो, मैनेज करोगे तभी कुछ हो पाएगा, ठीक है। तो मैं आपको यही कहूँगी या यही कहूँगा कि आपको थोड़ा सा पेशेंस के साथ उसको समझना चाहिए, उसको समझ करके एक्शन उसके लिए लेना चाहिए, डिसीज़न लेना चाहिए, उससे बात करनी चाहिए, है ना। उससे बात करके अपने रिलेशनशिप को थोड़ा सा देखना चाहिए, डीपली देखना चाहिए, डीपली समझना चाहिए, ठीक है। उसके साथ अगर बैलेंस बना लिया जाए तो रिलेशनशिप भी बहुत अच्छा हो सकता है, कनेक्शन बहुत अच्छे तरीके से आप दोनों समझ सकते हो, दोनों एक दूसरे को काफ़ी इंजॉय कर सकते हो, दोनों एक दूसरे को काफ़ी अच्छे तरीके से टाइम दे सकते हो। बहुत कुछ चीज़ें हो सकती हैं अगर दोनों ने एक दूसरे को समझा तो, दोनों ने एक दूसरे को एकदम परफेक्ट तरीके से फील किया तो, दोनों ने एक दूसरे को एकदम अच्छे तरीके से टाइम दिया तो बहुत कुछ हो सकता है, बहुत सारी कुछ चीज़ें हो सकती हैं जो कि लाइफ में होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो yes, मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर को आपका जो साथ है ना वो चाहिए, आपके पार्टनर को आपका प्यार चाहिए, आपके पार्टनर का इमोशंस, आपके पार्टनर की फीलिंग्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है आपके पार्टनर ने आपका जो आ, आपका जो कह कहे तो आपका जो साथ है ना वो कभी नहीं छोड़ा। आपके आ, ये लोग दोस्त तो कह रहे हैं कि उसने कभी तुम्हारा साथ नहीं छोड़ा तो तुम कैसे साथ छोड़ सकते हो। तुम उसके साथ मैनेज करो, बात करो। रिलेशनशिप बनाने से बनता है, रिलेशनशिप बहुत कच्चे धागों से बना होता है और रिलेशनशिप का जो कच्चा धागा है अगर वो टूट जाए तो फिर जुड़ता नहीं है। कोई भी सामान हो टूट जाए तो वो अच्छे तरीके से नहीं जुड़ पाता है, कभी भी उसमें दरारें रह ही जाती हैं। तो इन दरारों को पैदा मत करो, बात करो, रिलेशनशिप है, इसको संभालने की कोशिश करो। यहाँ पे ये कार्ड्स मुझे बता रहे हैं आपके। सो आई होप रीडिंग आपके साथ resonate की होगी। resonate की है तो आप ज़रूर, मुझे आशा है कि आप यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएंगे, वीडियो को लाइक करेंगे। और अगर आप सच में इस रीडिंग के साथ जुड़े हैं so thank you so much, like करके जाना। और अगर आप मुझसे अपनी पर्सनल tarot reading लेना चाहते हैं या न्यूमरोलॉजी के थ्रू, tarot के थ्रू जानना चाहते हैं, अपने लव रिलेशनशिप के बारे में, कुंडली रीडिंग में जानना चाहते हैं, अपने लव रिलेशनशिप, अपने कनेक्शन, अपने soulmate, अपने लाइफ के बारे में, आपका विवाह कब होगा, आपके लाइफ में लग्जरियस कब लाइफ आएगी, बहुत सारी कुछ चीज़ें आप जान सकते हैं कुंडली रीडिंग में, बहुत सारी कुछ चीज़ें, ठीक है। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करें, ठीक है। वहाँ से कांटेक्ट करके आप अपनी बुकिंग को कंफर्म करवाइए और मुझसे आप कॉल पे रीडिंग ले सकते हैं। कॉल पे मैं आपको बताऊंगी सारी चीज़ें, मैं आपको कॉल पे बताऊंगी, साथ ही साथ मैं आपको रेमेडी भी दूंगी कि हाँ आपको लाइफ में आगे बढ़ने के लिए या इस प्रॉब्लम के लिए क्या सोल्यूशन है। अगर आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम चल रही है तो उस प्रॉब्लम को इस रेमेडी से ठीक किया जा सकता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको प्रिडिक्ट करूँगी, ठीक है। तो अगर आप लेना चाहते हैं मुझसे ऐसी रीडिंग जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छी हो, काफ़ी बेनिफिशियल हो और रेमेडी के साथ हो, तो ज़रूर ज़रूर बुकिंग करवाइए, ठीक है। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे, स्क्रीन पे नंबर नहीं दिखता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लिया करिए, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिए, उसमें मेरा नंबर अवेलेबल है, वहाँ से मुझसे कांटेक्ट कीजिए, मैं आपको खुद रिप्लाई करूँगी, ठीक है। मिलते हैं आपसे दोबारा किसी और रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye, take care and love you all.